तो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और ज़बरदस्त शानदार वीडियो में। मेरा नाम विपिन सिंह, आप सभी के सामने एक बार फिर उपस्थित हूँ raanmat marketing के unity plan को लेकर, जिसको आज हम पेपर के साथ समझेंगे और इसको समझाना और दिखाना बड़ा आसान हो जाएगा। इसकी वीडियो आपको मिल जाएगी तो आपको सभी को समझाना बड़ा आसान होगा। unity plan, raanmat marketing का unity plan एक बहुत ही शानदार प्लान है। सबसे पहले हम समझते हैं इसके स्टार्टअप के बारे में कि कितने स्टार्टअप हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर जो स्टार्टअप है हमारे हमारे फोर टाइप के स्टार्टअप है। नंबर वन आता है हमारा 600 RMAP, सेकंड आता है हमारा 1200 RMAP, then third आता है हमारा 1800 RMAP and fourth आता है हमारा 2400 RMAP। RMAP क्या है, अगर अभी तक भी आपको नहीं पता तो एक बार मैं फिर आपको बता देता हूं कि RMAP का मतलब क्या। तो RMAP को हम बोलते हैं रैनमेट एक्टिवेशन पॉइंट। मतलब क्या है कि जब आपको हमारे प्लान के अंदर आईडी को एक्टिवेट करना है तो आपको रैनमेट एक्टिवेशन में ही परचेजिंग करनी होगी। जब आप रैनमेट एक्टिवेशन में परचेजिंग करेंगे तो उसके लिए आपको कितना पैसा पे करना है, इसके लिए समझने के लिए हमें पता होना चाहिए कि वन RMAP की वैल्यू क्या है। तो वन RMAP की वैल्यू है वन पॉइंट फोर रुपीज़। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर हमें हमारे फर्स्ट स्टार्टअप 600 RMAP को परचेज करना है तो उसके लिए हमें कितने रुपीस पे करने होंगे, तो 600 मल्टीप्लाई 1.4 बराबर आठ सौ चालीस, आठ सौ चालीस रुपये हमें पे करने होंगे। अब यहाँ पर हमें ये देखना है, इसी तरीके से जब हम अपने सेकंड स्टार्टअप पे जाएंगे तो जस्ट डबल हमें सोलह सौ अस्सी रुपये पे करने होंगे। Then third and fourth में अकॉर्डिंग टू 1.4 आप मल्टीप्लाई कर देंगे। एंड साथ में आपको ये भी समझना है कि जो हमारा प्रोडक्ट है वो क्या सिलेक्ट कर रहे हैं हम। अगर हमारे हमारे चार प्रोडक्ट हैं जिसमें से एक आता है हमारा हैप्पी वुमेन प्रोडक्ट, जो कि एक सैनिटरी पैड है। सैनिटरी पैड है ना, तो सैनिटरी पैड क्या होता है, विदाउट जीएसटी प्रोडक्ट है ये, विदाउट जीएसटी प्रोडक्ट है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसके ऊपर हमारा कोई टैक्स नहीं लगेगा और हमें 600 RMAP के लिए हमें आठ सौ चालीस रुपये ही पे करने हैं। लेकिन सेकंड एग्जांपल लें अगर हम, तो बूस्ट प्लस, बूस्ट प्लस हमारा एक प्रोडक्ट है, वो कितने का है? वो 840 का ही आपको मिलेगा। लेकिन ये एक हमारा न्यूट्रास्यूटिकल प्रोडक्ट है, इसके ऊपर क्या है, 12% जीएसटी आपको ऐड करनी होती है। 12% की जीएसटी आपको यहाँ पर देनी प्लस करनी होगी। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, 840 प्लस 12% की जीएसटी, अगर इसको हम कैलकुलेट करते हैं तो 940 रुपये हमें बूस्ट प्लस के लिए पे करने होते हैं। इसी तरीके से हमारा एक और प्रोडक्ट आता है हैप्पी फार्मर के नाम से, ये कृषि का प्रोडक्ट है। तो कीमत वही है 840 प्लस 18% की जीएसटी यहाँ पर आपको पे करनी होती है। देन आपको कितना पे करना होता है, फिर नौ सौ निन्यानवे रुपये पे करना होता है। तो कुछ जो कंफ्यूजन है कि अलग-अलग आप रेट ले रहे हैं, तो रेट हमारा जीएसटी की वजह से फ्लक्चुएट हो रहा है। अगर आप जाते हैं हमारे हैप्पी वुमेन की तरफ, अगर आप हमारे हैप्पी वुमेन प्रोडक्ट की तरफ जाते हैं तो हैप्पी वुमेन के लिए आपको 840 रुपये ही पे करने होंगे। देन बूस्ट प्लस के लिए आपको 940 रुपये पे करने होंगे, क्योंकि इसके ऊपर 12% का जीएसटी है। एंड देन हैप्पी फार्मर एक और प्रोडक्ट है जिसके लिए आपको 18% की जीएसटी के साथ आपको नौ सौ निन्यानवे रुपये पे करने होंगे। तो हमें एक बात समझ में आती है कि हमारा जो प्लान डिज़ाइन है वो 840 के साथ डिज़ाइन है। देन अभी हम समझते हैं हम अपनी इनकम के बारे में। तो इनकम क्या होने वाली है, इनकम को हम समझेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको देखना है कि इनकम हमारी 11 टाइप की है, जिसमें सबसे पहली आ जाती है हमारी रिटेल इनकम, जो कि सभी के लिए आसान है, जो कि मैं समझता हूं कि रिटेल इनकम बहुत इजीली समझ सकते हैं। जैसे हमारा एक प्रोडक्ट है बूस्ट प्लस, उसकी जो एमआरपी है वह है तेरह सौ निन्यानवे रुपये एंड डिस्ट्रीब्यूटर प्राइस, यानी कि जो आपको मिलेगा विद रजिस्ट्रेशन, जब आप हमारी कंपनी में रजिस्टर्ड हो जाते हैं देन आपको जो प्रोडक्ट मिलता है वो 940 का मिलता है। अगर मैं डिफरेंस देखता हूं दोनों का तो वो चार सौ उनसठ रुपये का आता है। तो मैं कह सकता हूं कि रिटेल प्रॉफिट, रिटेल प्रॉफिट जो है हमारा वो लगभग 40% तक का रहता ही रहता है। तो इसी तरीके से आप एक प्रोडक्ट पे चार सौ उनसठ रुपये या आप दो सौ रुपये का डिस्काउंट दे सकते हैं तो आप तीन सौ उनसठ रुपये, दो सौ का दे सकते हैं तो दो सौ उनसठ रुपये, इस तरीके से आप यहाँ पर इजीली यहाँ पर अर्न कर सकते हैं रिटेल के माध्यम से। ये हमारी क्या इनकम हुई, ये हमारी इनकम नंबर फर्स्ट हुई, इनकम नंबर फर्स्ट। देन जो कि बड़ी इजी है। देन सेकंड, इनकम सेकंड, वो आती है हमारी direct sponsor income. Direct sponsor income का मतलब क्या है कि इसको ऐसे समझते हैं हम कि आप यहां पर हैं और आपने सिस्टम को ज्वाइन किया 600 आर एम ए पी के माध्यम से। ध्यान रखिएगा जो आपको प्रॉफिट आएगा वो 600 आर एम ए पी के माध्यम से ही आएगा। देन आपने एक पर्सन को और ज्वाइन कराया जो आपके माध्यम से है 600 आर एम ए पी के माध्यम से, तो इस व्यक्ति से जो आपको सीधा सीधा इनकम जाएगी वो जाएगी 60 रुपीज। कितना परसेंट? 600 आर एम ए पी का 10% इनकम मिलेगा आपको। देन इससे आगे आप यहाँ पर आप हैं, आप किसी को ज्वाइन कराते हैं यहाँ पर, इससे आपको 60 रुपये जाएंगे। देन फिर एक व्यक्ति को और नीचे जाके आप, वो आपके डायरेक्ट स्पॉन्सर है, तो यहाँ आपने ए को कराया, यहाँ आपने बी को कराया, तो इससे भी आपको 60 रुपये जाएंगे। देन आपने फिर अपनी दूसरी लेग में किसी सी व्यक्ति को ज्वाइन करा दिया, तो इससे भी आपको 60 रुपये जाएंगे। देन आपने फिर डी नाम का कोई व्यक्ति नीचे ज्वाइन करा दिया, तो इससे भी आपको 60 रुपये जाएंगे। इस तरीके से आप अनलिमिटेड ज्वाइनिंग करा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, आप अनलिमिटेड ज्वाइनिंग करा सकते हैं यहां पर। अब आप लेफ्ट में कराइए, राइट में कराइए, ये आपकी मर्जी है। देन हम एक और इनकम के बारे में जानेंगे साथ में आज, वो क्या इनकम है। वह हमारी थर्ड टाइप ऑफ इनकम है हमारी, थर्ड इनकम है हमारी, वह है level income up to 20 level. और ये इतनी शानदार इनकम है कि शायद आज से पहले कभी आपने किसी बाइनरी कॉन्सेप्ट में इस प्रकार की इनकम नहीं देखी होगी। इसको मैं एक्सप्लेन करता हूं और अच्छे से समझिएगा आप। इसका मतलब क्या है कि सपोज दैट आपने यहां पर सिस्टम को ज्वाइन करा 600 आर एम ए पी के साथ, और एक व्यक्ति को आपने यहां पर ज्वाइन कराया 600 आर एम ए पी के साथ, जब आप कराते हैं तो पहली इनकम आपको जो मैं बता चुका हूँ साठ रुपये आपको जाएगी जाएगी सीधी यहाँ से साठ रुपये चली गई। लेकिन आपको एक इनकम और आएगी, वो क्या आएगी? लेवल इनकम आएगी। कितनी आएगी? तीन रुपये की इनकम आएगी आपको। आप बोलेंगे तो बहुत कम है, लेकिन ये ट्वेंटी लेवल से आएगी। अब आपने इस व्यक्ति को ज्वाइन करा, इस व्यक्ति ने एक नीचे एक व्यक्ति को ज्वाइन करा दिया, तो यहाँ से भी आपको तीन रुपये की इनकम आई। देन इस व्यक्ति ने भी यहाँ एक व्यक्ति को ज्वाइन करा दिया, तो यहाँ से भी आपको तीन रुपये की इनकम आई। फिर इसने यहाँ पर एक व्यक्ति को ज्वाइन करा दिया, तो यहाँ से भी आपको तीन रुपये की इनकम आई। इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो आप नीचे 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 किसी ट्वेंटी लेवल पर एक आईडी डलती है, तो इस आईडी से भी डायरेक्टली आपको तीन रुपए की इनकम आएगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक ऐसा सिस्टम जो आपको केवल आपके डायरेक्ट टीम से नहीं, जो आपकी इनडायरेक्ट टीम भी है उससे भी आपको इनकम देगी, और वो भी ट्वेंटी लेवल तक की इनकम आपको आएगी, जो कि बहुत ही काबिल तारीफ़ है। और अच्छी बात इस इनकम की क्या है कि आप देखेंगे कि बाइनरी कॉन्सेप्ट में आपको टू लैख पर ही इनकम आती है, टू लैख इनकम आती है। लेकिन ये इनकम एक ऐसी इनकम है कि अगर आप यहाँ एक लैख पर भी आपकी टीम काम कर रही है और वो बहुत अच्छा काम कर रही है, तो वहाँ से आपको एक बहुत अच्छी इनकम क्रिएट हो सकती है, और ये अनलिमिटेड इनकम है। दोस्तों लेवल इनकम को मैं एक चार्ट के माध्यम से आपको समझाना चाहूँगा। यहाँ आप चार्ट की तरफ चलते हैं, जहाँ से आप चार्ट के माध्यम से बहुत अच्छी तरीके से इसको समझ पाएंगे। ये चार्ट देखिए आप, यहाँ आप देखेंगे कि पहले लेवल पर आप देखें तो आपने छह लोगों की टीम को क्रिएट करा, मान के चलते हैं ये आपकी एक ही लेग में है, तो वहां से आप मल्टीप्लाई थ्री करेंगे तो आपको आई अठारह रुपए की इनकम। देन सेकंड लेवल पर यही टीम क्रिएट हो जाती है आपकी छत्तीस लोगों में, तो तीन की मल्टीप्लाई करें एक सौ आठ रुपये की इनकम हो गई। आगे चल के ये टीम हो जाती है दो सौ सोलह की, आपकी तीन की मल्टीप्लाई करें तो आपकी इनकम होगी छः सौ अड़तालीस रुपये। इस तरीके से अगर आप केवल फिफ्थ लेवल तक ही पहुंचते हैं तो फिफ्थ लेवल पर आप तीन की मल्टीप्लाई से देखेंगे तो यहाँ आपकी इनकम हो जाती है तेईस हज़ार तीन सौ अट्ठाईस रुपये, जो कि काबिल तारीफ़ है। दोस्तों एक ऐसा सिस्टम जो आपको सिंगल लेग पर भी एक बहुत ज़बरदस्त इनकम दे सकता है। यकीन मानिए रैनमेट का यह प्लान ऐसा प्लान है जो मार्केट के अंदर आपको कहीं देखने के लिए नहीं मिलेगा। इसी तरीके से हम और भी वीडियो में आपसे मुलाकात करते रहेंगे और आपको वीडियो दिखाते रहेंगे और बनाते रहेंगे इस तरीके की वीडियो जहां से आपको आपकी नॉलेज बढ़ती रहे और बढ़िया तरीके से सारी की सारी चीज़ें ईजिली आपको समझ में आए। अभी मैंने जो वीडियो बनानी शुरू करी है वो बनानी शुरू करी है ऑन पेपर वर्क। तो पेपर वर्क के माध्यम से आप देखेंगे यहाँ पर।